नमस्कार, BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। कृषि प्रधान देश भारत में हर साल तेईस दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। यह दिन किसान नेता व देश के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के मौके पर मनाया जाता है। देश व किसानों के लिए यह दिन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह कृषि क्षेत्र की नवीनतम सीखों के साथ समाज के किसानों को सशक्त बनाने का विचार देता है। इस दिन आयोजित होने वाले किसान दिवस समारोह लोगों को किसानों के सामने आने वाले विभिन्न मुद्दों के बारे में शिक्षित करने का काम करते हैं। कहा जाता है कि किसान नेता चौधरी चरण सिंह ने किसानों की भलाई के लिए सर छोटू राम की विरासत को आगे बढ़ाया। उन्होंने तेईस दिसंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को किसान ट्रस्ट भी बनाया, जिससे देश में किसानों के मुद्दे के बारे में जागरूकता फैलाई जा सके। इस दिन शैक्षणिक संस्थानों व किसानों से जुड़ी सरकारी विभागों में विभिन्न सम्मान कार्यक्रम, वाद विवाद प्रतियोगिता, संगोष्ठियां, प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिताएं, चर्चाओं, कार्यशालाओं, प्रदर्शनियों, निबंध लेखन प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है। चौधरी चरण सिंह ने अपने कार्यकाल में कृषि क्षेत्र के उत्थान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और किसानों के हित के लिए कई किसान हितैषी नीतियों का मसौदा तैयार किया था। वे भले ही बहुत कम समय के लिए प्रधानमंत्री थे, लेकिन उन्होंने भारतीय किसान के कल्याण के लिए कड़ी मेहनत की। उन्होंने किसानों के लिए कई योजनाएं भी शुरू की। यही कारण है कि भारत सरकार ने वर्ष दो हज़ार एक से चौधरी चरण सिंह की जन्म दिवस तेईस दिसंबर को किसान दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया। भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह किसानों की आवाज बुलंद करने वाले प्रखर नेता माने जाते थे। चौधरी चरण सिंह का प्रधानमंत्री के रूप में कार्यकाल अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से चौदह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी तक रहा। आज ही के दिन तेईस दिसंबर उन्नीस सौ दो को उनका जन्म हुआ। चौधरी चरण सिंह भारत के गृह मंत्री, उप प्रधानमंत्री और दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे। वे भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे। चरण सिंह किसानों की आवाज बुलंद करने वाले कर्कश नेता माने जाते थे। वे समाजवादी पार्टी तथा कांग्रेस के सहयोग से देश के प्रधानमंत्री बने। उन्हें कांग्रेस और सी पी आई ने बाहर से समर्थन दिया, लेकिन वे उनकी सरकार में शामिल नहीं हुए। गांधीवादी विचारधारा के साथ ही अंत तक वे अपना जीवन निर्वाह करते रहे। उनमें देश के प्रति वफादारी की भावना भरी हुई थी। वे किसानों के सच्चे शुभचिंतक थे। इतिहास में उनका नाम प्रधानमंत्री से ज्यादा एक किसान नेता के रूप में लिया जाता है। चौधरी चरण सिंह का जन्म तेईस दिसंबर उन्नीस सौ दो को उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के नूरपुर ग्राम में हुआ था। वे एक मध्यम वर्गीय कृषक परिवार से थे। चौधरी चरण सिंह के पिता का नाम चौधरी मीर सिंह था। उनके पुरखे महाराजा नाहर सिंह ने अठारह सौ सत्तासी की पहली क्रांति में अपना विशेष योगदान दिया था। महाराजा नाहर सिंह वल्लभगढ़ के निवासी थे। महाराजा नाहर सिंह को दिल्ली के चांदनी चौक में अंग्रेजी सरकार ने फांसी पर चढ़ा दिया था।
उस समय अंग्रेजों के खिलाफ क्रांति की ज्वाला की आग को जलाए रखने के लिए महाराजा नाहर सिंह के समर्थक तथा चौधरी चरण सिंह के दादाजी उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले के पूर्ववर्ती क्षेत्र में निष्क्रमण कर गए। भारतीय सिनेमा की ख्याति प्राप्त अभिनेत्री और पार्श्व गायिकाओं में से एक नूरजहां का वास्तविक नाम अल्लाह वसई था। दक्षिण एशिया की महानतम गायिकाओं में शुमार की जाने वाली मलिका ए तरन्नुम नूरजहां को लोकप्रिय संगीत में क्रांति लाने और पंजाबी लोकगीतों को नया आयाम देने का श्रेय जाता है। उनकी गायकी में वह जादू था कि वह हर उदयमान गायक की प्रेरणा स्रोत व सुर सम्राज्ञी लता मंगेशकर ने भी जब अपने करियर की आगाज की तो उन पर नूरजहां की गायकी का प्रभाव था। नूरजहां का जन्म इक्कीस सितंबर उन्नीस सौ छब्बीस को ब्रिटिश भारत में पंजाब के कसूर नामक स्थान पर एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम मदद अली था और माता फतेह बीबी थी। नूरजहां के पिता पेशेवर संगीतकार थे। माता पिता की ग्यारह संतानों में से नूरजहां एक थी। संगीतकारों के परिवार में जन्मी नूरजहां को बचपन से ही संगीत के प्रति गहरा लगाव था। नूरजहां ने पाँच छह साल की उम्र से ही गायन शुरू कर दिया था। वे किसी भी लोकगीत को सुनने के बाद उसे अच्छी तरह याद कर लिया करती थी। इसको देखते हुए उनकी मां ने उन्हें संगीत का प्रशिक्षण दिलाने का इंतजाम कर दिया। उस दौरान उनकी बहन आयदान पहले से ही नृत्य और गायन की प्रशिक्षण ले रही थी। तत्कालीन समय में कलकत्ता वर्तमान में कोलकाता थिएटर का गढ़ हुआ करता था। वहां अभिनय करने वाले कलाकारों, पटकथा लेखकों आदि की काफी मांग थी। इसी को ध्यान में रखकर नूरजहां का परिवार उन्नीस सौ तीस के दशक के मध्य में कलकत्ता चला गया। जल्द ही नूरजहां और उनकी बहन को वहां नृत्य और गायन का अवसर मिल गया। नूरजहां की गायकी से प्रभावित होकर संगीतकार गुलाम हैदर ने उन्हें के डी मेहरा की पहली पंजाबी फिल्म शीला उर्फ पिंड दी कुड़ी में उन्हें बाल कलाकार की संक्षिप्त भूमिका दिलाई। वर्ष उन्नीस सौ पैंतीस में रिलीज हुई यह फिल्म पूरे पंजाब में हिट रही। इसने पंजाबी फिल्म उद्योग की स्थापना का मार्ग प्रशस्त कर दिया। फिल्म के गीत बहुत हिट रहे। अपनी दिलकश आवाज और अदाओं से दर्शकों को मदहोश कर देने वाली नूरजहां का दिल का दौरा पड़ने से तेईस दिसंबर दो हज़ार को निधन हुआ। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में ही नूरजहां आवाज की दुनिया से जुदा हो गई थी। उन्नीस सौ छियानवे में प्रदर्शित एक पंजाबी फिल्म सखी बादशाह में उन्होंने अपना अंतिम गाना गाया था। नूरजहां ने अपने संपूर्ण फिल्मी करियर में लगभग एक हजार गाने गाए।
BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।